Pratham Tehelka News.
हरियाणा में बीते तीन दिन में तेजी से कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या में इजाफा हुआ है। शनिवार को भी तेरह नए मामले सामने आए हैं। ये सभी मरीज पलवल जिले में ही मिले हैं, जो सभी निजामुद्दीन मरकज से लौटे थे। इसके बाद अब हरियाणा में संक्रमित मरीजों की संख्या बढ़कर सत्तावन हो गई है। इनमें से 22 मरीजों का मरकज कनेक्शन है। पलवल के सभी मरीजों को आइसोलेशन वार्ड में भर्ती किया गया है। उनके संपर्क में आने वाले लोगों को भी आइसोलेट कर दिया गया है। पलवल जिला अब हरियाणा में सबसे ज्यादा संक्रमित मरीजों के आंकड़ों में पहले नंबर पर आ गया है। आम लोगों के मन में डर और भय का माहौल बरकरार है। सिविल सर्जन के द्वारा दी गई जानकारी के मुताबिक पलवल में अब कुल सत्रह केस हो गए हैं। इनमें से एक ठीक हो चुका है। गुरुवार को 44 लोगों के सैंपल भेजे गए थे। इनमें से 31 की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, जबकि 13 संक्रमित मिले हैं। ये सभी निजामुद्दीन मरकज से लौटे लोग हैं। सबसे खास बात यह है कि इनमें से कोई भी पलवल का स्थायी निवासी नहीं है, सभी दूसरे राज्यों से आए हुए हैं। Pratham Tehelka News के लिए पलवल से ब्यूरो रिपोर्ट।